हेलो, नमस्कार साथियों, मैं संतोष कुमार दांगी आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक नया वीडियो, जिसमें आज हम कक्षा 12th का जो लेसन है a friend who came from the sky, उसका हिंदी एनालिसिस और कुछ क्वेश्चनों के ऊपर हम practice करेंगे ताकि आप बोर्ड के एग्ज़ाम में इसको अच्छे से समझ पाएँ और इनको लिख पाएँ, है ना। तो चलो आइए शुरू करते हैं। Let's begin start without time wastage. First question देखते हैं। What was Mini doing in the balcony, है ना। तो प्रश्न क्या पूछता है कि मिनी बालकनी में क्या कर रही थी, है ना। तो हम आंसर लिखेंगे, Mini was sitting in her wheelchair. Mini wheelchair पर बैठी हुई थी and watching the children playing in the park outside, और बाहर खेल रहे बच्चों को देख रही थी, है ना। क्या याद रखना है, Mini was sitting in her wheelchair, कहाँ बैठी हुई थी वो, व्हील चेयर पर, एंड वाचिंग द चिल्ड्रन, है ना, watching the children playing in the park outside, और बाहर खेल रहे बच्चों को देख रही थी। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, what was the ball that fell in her lap, जो उसकी गोद में गिरी थी, है ना। लेप, लेप मीन्स क्या होता है, गोद। जो उसकी गोद में गिरी थी वो गेंद क्या थी, है ना, वो बाल कौन सी थी। तो that was a bird duck a shoveler. थोड़ा सा यहाँ ओ छपा है, ओ नहीं ए है, है ना। तो वो जो था वो एक पक्षी था, है ना, एक बतख था, एक तीखी चोंच वाला बतख पक्षी। क्या याद रखना है, that was a bird duck a shoveler. तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, how was the bird fed. Feed से फेड हुआ है, फीड मीन्स खिलाना, फीड मीन्स खिलाना, और उसी का वी टू है, क्या है, फेड, है ना। तो how was the bird fed, पक्षी को कैसे खिलाया था। Mini mothers mashed some cooked rice in a bowl, added milk and sugar and opening the bird's beak, fed him with an ink filler, है ना। मिनी की माँ ने उसके लिए एक कटोरा भर के बाउल, कटोरा भर के उबले हुए चावल बनाए, उसमें एडेड मिल्क, दूध मिलाया, एंड शुगर, शक्कर, and opening the bird's beak, और उस पक्षी के मुंह के सामने रखा, fed him with an ink filler, और उसे कैसे खिलाया गया, स्याही भरने वाले ट्यूब से, है ना।
तीसरा प्रश्न देखते हैं, चौथा प्रश्न, Why was her mother was worried as Mini sat in the balcony? जब उसकी माँ बालकनी में बैठी थी तो उसकी माँ इतनी ज़्यादा चिंतित क्यों थी, वरीड क्यों थी, है ना। तो आंसर देखते हैं, Mini, Mini's mother was worried, Mini की माँ चिंतित थी, मिनी की माँ चिंतित थी बिकॉज क्योंकि इट वाज गोइंग रेन, बाहर क्या हो रही थी, बारिश हो रही थी। She did not want to her to get wet, है ना, टू गेट वेट, मैं वह नहीं चाहती थी कि उसकी लड़की पानी में भीग जाए, है ना। तो क्या याद रखना है, इट वाज गोइंग रेन, बाहर वर्षा हो रही थी। She did not want to want her to get wet, वह नहीं चाहती थी कि वह पानी में भीग जाए। Next question, who do you think Mini named the bird Mitra? भाई आपके विचारों के अनुसार मिनी ने उस पक्षी का नाम मित्र क्यों रखा था? तो she named the bird Mitra because क्योंकि शी हैड नो फ्रेंड्स। क्या याद रखना है, शी हैड नो फ्रेंड्स, उसके कोई मित्र नहीं था। And took him as her friend, है ना, और वह मित्र बनाना चाहती थी, है ना, और उसका एक भी मित्र नहीं था, है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Why do you think the bird refuse to eat anything? वह उस पक्षी ने कुछ भी खाने से इनकार क्यों कर दिया, रिफ्यूज्ड क्यों कर दिया कुछ भी खाने से? आंसर देखते हैं, the bird refuse to eat anything, पक्षी ने खाने से इनकार किया क्योंकि शी वाज बैडली वाउंडेड। क्या याद रखना है आपको, ही वाज बैडली वाउंडेड। थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है वाउंडेड का, है ना, तो वाउंडेड का स्पेलिंग हम लिख देते हैं W O U N D E D, है ना, वाउंडेड। वाउंडेड मीन्स होता है घाव। क्या होता है, घाव। उस पक्षी को क्या था, बैडली वाउंडेड, गहरा घाव था, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what disability did Mini have? Mini की अयोग्यता क्या थी, भाई वो अयोग्य क्यों थी, है ना। तो एक और इससे दूसरा प्रश्न भी बन सकता है, है ना। तो देखते हैं हम इस प्रश्न का answer. Mini was a spastic, Mini पक्षपात से पीड़ित थी, है ना, पक्षीघात से पीड़ित थी।
She had, had का स्पेलिंग एच ई डी छपा इसमें, सही स्पेलिंग एच ए डी है ना, क्या है H A D. She had no control over her hands, वह अपने हाथों को नियंत्रण नहीं कर सकती थी, एंड लेग्स और टांगों को। She could not walk, वह चल भी नहीं सकती थी, है ना। A spastic person who has not control over her hands and legs since birth, है ना। जन्म से ही जो व्यक्ति अपने हाथ और पैर को नियंत्रण नहीं कर सकता है उसे क्या कहा जाता है? उसे हम कहते हैं स्पेस्टिक पर्सन, है ना, पक्षाघात से पीड़ित व्यक्ति, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What do you think the story is about Mini और the duck? आपके विचारों के अनुसार मिनी और बतख की कहानी का वर्णन करो, है ना। तो the story about Mini because the author get try to express the human feelings about the disabled person. भाई राइटर कहता है कि हमें जो अयोग्य व्यक्ति है ना उसके बारे में आ, हमें एक अच्छा महसूस करना चाहिए, है ना, और उसके बारे में हमें अच्छा महसूस करने का प्रयास करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Being spastic what could Mini do and could she not, sorry यहाँ इसमें हॉट छपा है, वो एन ओ टी है, नॉट, है ना। बीइंग स्पेस्टिक पक्षाघात से पीड़ित होने के नाते what could mini, mini क्या कर सकती थी, एंड could she not, और क्या नहीं कर सकती थी, है ना। तो बीइंग स्पेस्टिक, भाई मैं आपको यहाँ एक बहुत अच्छा सेंटेंस है, बीइंग स्पेस्टिक पक्षाघात से होने के नाते, है ना। तो यदि मैं आपको ये लेसन क्यों समझा रहा हूँ, being a teacher, being a teacher एक शिक्षक होने के नाते, है ना। तो क्या, हाँ, उसका आंसर क्या है, Mini could not walk, Mini चल नहीं सकती थी, और बटन ऑफ हर शर्ट, और अपनी कमीज के बटन भी नहीं लगा सकती थी। बट किंतु she could crawl, है ना, वह रेंग कर चलती थी, क्रॉल मीन्स रेंग कर चलना। And had learn to use her hands, use, और अपने हाथों से उसने ब्रश करना सीख लिया था, hands to brush her teeth and use a spoon to eat, और चम्मच से खाना खाना। She could She could use and move her wheelchair और वह अपनी व्हीलचेयर का स्वयं संचालन कर सकती थी, है ना? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। What had happen to the bird had had का स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक है एच ई डी छपा है। Right spelling H A D H A D है ना? What had happened to the bird पक्षी को क्या हुआ था? तो आंसर देखते हैं। He had H A छपा है एच ए डी सही कर लीजिएगा। He had hurt himself on his wings है ना? उसके स्वयं, उसने स्वयं ने अपने पंखों को जख्मी कर लिया था। In this frantic efforts to rejoin his mates सर्वोच्च प्रयास करने के बाद में कि वह अपने मित्रों से वापस रिजॉइन हो सके, वापस अपने मित्रों से मिल सके, है ना, रिजॉइन हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि लॉन्ग क्वेश्चन है। फोर नंबर में क्वेश्चन ये एग्ज़ाम में बार बार पूछा गया है या आता है है ना। डिस्क्राइब the ducks farewell, बतख की विदाई का वर्णन करो, है ना। डिस्क्राइब the ducks farewell, विदाई करना, फेयरवेल मीन्स विदाई करना, डक्स फेयरवेल बतख की विदाई का वर्णन करो। Mini along with her father, Mini और उसके साथ में उसके पिताजी, एंड अदर चिल्ड्रन और दूसरे बच्चे, took the duck to the nearby lake. उस पक्षी को कहाँ लेकर गए? नियरबी लेक, समीप के झील तक। The children lifted the duck carefully from the Mini's lap. बच्चों ने सावधानी पूर्वक, है ना, चिल्ड्रन बच्चे, बच्चों ने सावधानी पूर्वक lifted the duck, lifted the duck carefully from the Mini's lap, सावधानी पूर्वक मिनी की गोदी से उसे उठाया। And gently released him into the into the lake, और उसे सावधानी पूर्वक उस झील में ले जाकर के भीतर, उस झील के भीतर छोड़ दिया। It began swimming, उसने वापस तैरना शुरू किया। एंड शॉवलिंग द वाटर, और पानी के अंदर चोंच मारना, विथ इट्स बैक, अपने मुँह से। The children watched it for a long time, बच्चे लंबे समय तक उसी स्थान पर खड़े होकर उसे <clears throat> देखते रहे, है ना? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Why did the neighbourhood childrens not become friendly with her पड़ोस के बच्चे नेबरहुड नेबरहुड मीन्स होता है पड़ोसी, है ना? पड़ोस के बच्चे मिनी के साथ में मित्रवत व्यवहार क्यों नहीं करते थे, है ना? तो आंसर है the neighbourhood children were busy पड़ोस के बच्चे व्यस्त थे। क्या थे? व्यस्त। विद their own games अपने स्वयं के खेल में एंड स्कूल और स्कूल में। देयरफॉर इसलिए they did not become friendly with her way mini के साथ में मित्रवत व्यवहार नहीं करते थे, है ना? तो इसमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं कि जो बार बार एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है है ना? तो उसको देख लेते हैं क्वेश्चन क्रमांक वन जो कि बार बार एग्ज़ाम में पूछा गया है। क्वेश्चन क्रमांक टेन है ना? How was the bird fed ठीक है, ये भी बार बार पूछा गया है। क्वेश्चन क्रमांक fourteen what disability did Mini have इस क्वेश्चन को भी बार बार एग्ज़ाम में पूछा गया है। Question fifteen what had happen to the bird उस पक्षी को क्या हुआ था? और क्वेश्चन क्रमांक fifteen describe the duck's farewell most important question है ना? एग्ज़ाम की दृष्टि से चार नंबर का प्रश्न है ये, जो पिछले कुछ रिकॉर्डों में इस प्रश्न को बार बार सम, देखा गया है है ना? तो आप इसको अच्छे से लर्न कर लें, है ना? ताकि आप इसका जवाब अच्छे से एग्ज़ाम में दे सकें, है ना? और आप ये जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं, इनका practice कंटिन्यू रखें ताकि आप, है ना, लिख कर देखें, है ना, ताकि आपको उसका राइटिंग भी अच्छा होगा और आपकी practice भी अच्छी होगी, है ना? तो आपको ये वीडियो कैसा लगा? यदि आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें दोस्तों में, मित्रों में, है ना, लाइक करें, है ना, ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार के और सभी लेसनों का एक्सप्लेन और पोएम्स का एक्सप्लेन हम आपके सामने कर सकें, है ना। Thank you so much, है ना। Thank you for watching this video. Okay, once again thank you so much.